26 जुलाई 2008 को अहमदाबाद में 70 मिनट में 21 बम धमाके हुए। धमाकों में छप्पन लोगों की मौत हुई 200 से ज़्यादा घायल हुए थे। साल 2008 का दिन 7 सितंबर। योगी आदित्यनाथ का काफिला धीरे धीरे पूर्वांचल के अपराध के गढ़ आजमगढ़ की ओर बढ़ रहा था। काफिलों में सौ से ज़्यादा कारें और हज़ार से ज़्यादा मोटरसाइकिल थी। 2008 में हुए अहमदाबाद के बम धमाकों से योगी चिंतित थे। अहमदाबाद बम धमाकों के कुछ आरोपी आजमगढ़ से पकड़े गए थे। आजमगढ़ उस समय माफिया अपराधी गैंगस्टर मुख्तार अंसारी का गढ़ था। मुख्तार को उत्तर प्रदेश की तत्कालीन मुलायम सिंह यादव का संरक्षण प्राप्त था। न पुलिस का डर, न कानून का भय, सब अपनी जेब में। बड़े से बड़े रसूखदार जज, पुलिस महकमे के आला अधिकारी मुख्तार की जेब में हुआ करते थे। उसी आजमगढ़ में गोरखपुर से तब के तीन बार के सांसद योगी आदित्यनाथ बड़ी रैली करने जा रहे थे। रैली में एक लाख से ऊपर लोगों के जुटने की तैयारी थी। ये वही समय था जब पूर्वांचल में योगी आदित्यनाथ का उदय हो रहा था। मुख्तार के आतंक से आतंकित हिंदू समाज योगी आदित्यनाथ एक मसीहा के रूप में मिले। 2004 में योगी आदित्यनाथ तीसरी बार गोरखपुर से लोकसभा चुनाव जीत चुके थे। पूर्वांचल के हिंदू समाज को एकत्रित करने के लिए, हिंदू समाज की रक्षा के लिए 2002 में योगी आदित्यनाथ ने हिंदू युवा वाहिनी का गठन कर दिया था। एक और लगातार लोकसभा चुनाव में योगी आदित्यनाथ के जीत का अंतर बढ़ रहा था तो दूसरी ओर हिंदू युवा वाहिनी से बड़ी संख्या में लोग जुड़ रहे थे। योगी आदित्यनाथ की यह लोकप्रियता न तो मुख्तार अंसारी को पसंद आ रहा था, न मुलायम सरकार को। जब योगी 2008 में अपने काफिले के साथ आजमगढ़ की ओर बढ़ रहे थे, तब उन्हें कहाँ पता था कि कुछ पल बाद ही उनके काफिले पर जानलेवा हमला होने वाला था। घात लगाए माफिया मुख्तार अंसारी के गुर्गे योगी आदित्यनाथ के काफिले का इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही काफिला आजमगढ़ से थोड़ा पहले टाकिया के पास पहुँचा, दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर एक पत्थर काफिले की सातवीं गाड़ी पर आकर लगा। उसके बाद चारों तरफ़ से पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। चंद पलों में ही पेट्रोल बम से हमला किया गया। यह एक सिंक्रनाइज हमला था, जिसकी पहले से ही अच्छी तरह योजना बनाई गई थी। इससे योगी के समर्थक तितर बितर हो गए, काफिला तीन हिस्सों में बट गया। छह वाहन आगे चले गए और बाकी पीछे रह गए। इसके बाद हमलावरों ने वाहनों को घेर कर हमला करना शुरू कर दिया, लेकिन उनका निशाना योगी आदित्यनाथ थे, जिन्हें वह अब तक ढूंढ भी नहीं पाए थे। योगी के न मिलने के कारण वह और उग्र हो गए। जब काफिले के लोगों को होश आया तो सबकी ज़ुबान पर एक ही सवाल था, आखिर योगी कहाँ है? हमले की सूचना मिलते ही पुलिस स्टेशनों से टीमें भेजी गई। इस बीच आसपास के विक्रेता मदद के लिए दौड़े और गाड़ियों के आसपास सुरक्षा घेरा बना लिया। City circle officer Shailendra Srivastava ने जवाबी कार्रवाई का आदेश दिया। इसमें एक शख्स मारा गया। घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया, लेकिन योगी का अब तक कोई अता पता नहीं था। उनकी खोजबीन और तेज कर दी गई, लेकिन योगी तो पहले ही बहुत आगे निकल चुके थे और बाकी गाड़ियों के आने का इंतजार कर रहे थे। दरअसल योगी को काफिले की पहली गाड़ी में शिफ्ट कर दिया गया था। यह सब पीडब्ल्यूडी के गेस्ट हाउस में हुआ, जहां काफिला कुछ देर के लिए रुका था। अंतिम समय में हुए इस बदलाव की जानकारी हमलावरों को भी नहीं थी।